हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और इस टाइम है मॉर्निंग का टाइम है और मैं कर रही हूँ नाश्ते की तैयारी। तो नाश्ते में बना रही हूँ काले वाले चने जो सूखे बनते हैं अष्टमी में। तो कढ़ाई में तेल डाल दिया है मैंने, उसमें डाल दिया है जीरा और हींग डाल दी है और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च मैंने इसमें डाल दी है। और अब मैं इसमें डाल दूँगी सूखे हुए मसाले। तो सूखे मसाले में लाल मिर्च डाल दी है, कुटा हुआ धनिया, अमचूर डाल दिया है, नमक डाल दिया है और थोड़ी सी डाल दी है कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी से बहुत अच्छी खुशबू आती है, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और अब इसमें मैं डाल दूँगी जो बॉईल करे हुए जो काले चने हैं वो मैं इसमें डाल दूँगी। और रात को चनों को भिगो दिया था मैंने और थोड़ा सा डाल दिया था खाने वाला सोडा, तो उससे सुबह बहुत जल्दी जो है गल गए थे, ज़्यादा टाइम नहीं लगा और तीन या चार सीटी में आराम से हो गए थे, बहुत अच्छी तरह से गल गए थे। और अब इसको तीन चार मिनट तक मैं ढक के अच्छी तरीके से भून लूँगी, जिससे कि मसाला आपस में अच्छी तरह से लग जाए। तो इसको तीन चार मिनट तक मैंने भून लिया है और अब इसको जो है मैं अच्छी तरह चला लूँगी और चने हो गए हैं रेडी। और इसके साथ बनेंगे नाश्ते में पराठे। और चने जो होते हैं बहुत अच्छे लगते हैं और हेल्दी भी होते हैं, बहुत बहुत अच्छा सोर्स होता है फाइबर का, एनर्जी का। तो हमारे यहाँ अक्सर ये वाले चने ज़्यादा बनते हैं, वाइट वाले चने मुझे इतने अच्छे नहीं लगते, ये बहुत अच्छे लगते हैं। तो पराठे मैंने सेक लिए और नाश्ता निकाल लिया है। और नाश्ते का काम निपटाने के बाद बर्तन हो गए थे, सारा काम हो गया था सुबह का। तो मैं आ गई हूँ छत पे और ये जो मेरे पौधे लगे हुए हैं इसको मैं थोड़ा सा जो है खोद रही थी, क्योंकि काफ़ी सारे पौधे ऐसे हैं जो थोड़े से ऐसे हो रहे थे जैसे सर्दियों के टाइम पे हो जाते हैं मुरझाए मुरझाए से। तो थोड़ा सा मैं खोदने से ही रहता है कि सही रहता है, फिर पानी भी अच्छी तरह सब जगह चले जाता है। तो खुदाई कर रही हूँ मैं थोड़ी सी। और इसके साथ ही मैं लेकर आई हूँ यहाँ पे चाय पत्ती। तो चाय पत्ती लेकर आई हूँ, भिगा के रखी हुई थी चाय पत्ती। तो जो गुलाब के जो पौधे होते हैं, जो गुलाब का फूल उगता है, तो उसमें बोलते हैं कि ये चाय पत्ती होती है जो वो बहुत अच्छी फ़ायदेमंद होती है। और मेरी एक सब्सक्राइबर ने भी मुझे कहा था कि आप चाय पत्ती ज़रूर डालना। पहले मैं डालती थी लेकिन अभी थोड़े टाइम से मिस हो गया था, तो जैसे ही उन्होंने कहा तो मेरे को एकदम याद आ गया, क्योंकि जो गुलाब के जितने भी वो होते हैं पौधे होते हैं उसमें चाय पत्ती सबसे बेस्ट होती है। तो मेरे को माली ने भी बताया था कि चाय पत्ती डाला करो आप। तो यहाँ पे मैं चाय पत्ती लेकर आई थी। तो इसको पहले मैंने खोद लिया था अच्छी तरीके से और खोदने के बाद मैंने चाय पत्ती डाल दी थी। और उसके बाद अब मैं आ गई हूँ नीचे और कर रही हूँ दिन के खाने की तैयारी। तो दिन के खाने में बनेंगे रस्से वाले काले चने। तो सुबह जो मैंने चने बनाए थे तो वो रखे हुए थे थोड़े से और थोड़े से और वो बच गए थे। तो जब भी काले चने बनते हैं हमारे यहाँ तो सूखे वाले बनते हैं सुबह और दिन में बन जाते हैं रस्से वाले। तो यहाँ पे मैं कर रही हूँ उसी की तैयारी। तो कढ़ाई में मैंने डाल दिया है तेल, उसमें डाल दिया है जीरा और हींग।
और अब उसमें मैंने डाल दी है ये लहसुन, प्याज, अदरक और हरी मिर्च चॉपर में मैंने चॉप कर दी थी, वो मैं इसमें डाल दूँगी। और इसको ब्राउन होने तक अच्छी तरह मैं इसको पका लूँगी। और काले वाले चने जब भी बनते हैं तो हमेरा हमेशा यही होता है कि सुबह सूखे बनते हैं और दिन के टाइम जो है वो रस्से वाले बन जाते हैं। तो यहाँ पे प्याज हो गई थी, मैं इसमें डाल दूँगी सूखे मसाले, कुटा हुआ धनिया डाल दूँगी और अमचूर डाल दूँगी, लाल मिर्च डाल दूँगी और नमक डाल दूँगी। तो अब इसको अच्छी तरीके से मैं कर लूँगी मिक्स और मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैंने टमाटर को भी चॉपर में चॉप कर लिया है और थोड़ी सी मैं भूल गई थी रंग वाली मिर्च जो कश्मीरी लाल मिर्च होती है वो तो वो भी मैं इसमें डाल दूँगी और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। तो मसाला हो गया था और अब मैं इसमें डाल दूँगी टमाटर। तीन टमाटर लिए हैं मैंने मीडियम साइज़ के, तो उसको चॉपर में चॉप कर लिया था, वो मैं इसमें डाल दूँगी और अब इसको अच्छी तरीके से भून लूँगी जब तक कि टमाटर तेल ना छोड़ दे। और अब इसको अच्छी तरीके से पका लिया है मैंने और थोड़ा सा जो है ये टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लेता है टमाटर जो है इसमें, बाकी प्याज तो हो ही गई थी। तो थोड़ा सा मैंने इसमें पानी डाल दिया जिससे जल्दी से टमाटर गल जाते हैं, हल्का सा अगर पानी डाल दो तो। तो यहाँ पे हो गई है ये ग्रेवी रेडी। तो अब इसमें मैं डाल दूँगी ये जो उबले वाले जो मेरे काले चने थे वो मैं इसमें डाल दूँगी और अब इसको अच्छी तरीके से कर लूँगी मैं मिक्स। और मिक्स करने के बाद इसमें मैं बहुत गाढ़े हो रखे हैं क्योंकि काले वाले चने रख के और ज़्यादा गाढ़े होते चले जाते हैं, इसकी जो ग्रेवी जो रसा होता है वो भी बहुत गाढ़ा हो जाता है। तो इसमें अब मैं डाल दूँगी पानी और इसको थोड़ा सा पतला ही रखूँगी क्योंकि अभी ये रखे रह गए तो रखने के बाद और ज़्यादा बिल्कुल गाढ़े गाढ़े हो जाते हैं। तो इसमें थोड़ा सा पानी मैंने और ऐड कर दिया है और अब इसमें जो है मैं खद्दा लगा लूँगी। तो यहाँ पे आ गया है खद्दा और चने हो चुके हैं रेडी और अभी थोड़े पतले लग रहे हैं लेकिन रख के बिल्कुल गाढ़े हो जाएगी। और
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और अभी टाइम हो रहा है तीन बज रहे हैं, दिन का खाना हो गया था और बर्तन भी हो गए हैं, दिन का सारा काम निमट चुका है और अब जाके मैं सुबह से फ्री हुई हूँ। और दिन के खाने से पहले मैं गई थी मार्केट गई थी, वहाँ से थोड़ी सी सब्जियाँ लेकर आनी थी और थोड़ा सा घर का राशन लेकर आना था, वो लेकर आई थी। और उसके बाद आके फिर मैंने जल्दी से खाना बना दिया था। और अब जाके हुई हूँ मैं फ्री, अब जाके मैं थोड़ी देर करूँगी आराम। और अभी ऊपर से कपड़े भी लेकर आने हैं क्योंकि जैसे ही जब तक धूप रहती है तब तक कपड़े सही रहते हैं, वरना ऊपर एकदम से ठंडे हो जाते हैं कपड़े। तो अभी जाऊँगी, जैसे ही थोड़ी देर बाद देखूँगी कि जैसी धूप कम होने लगेगी छत पे, जब तक चार बजे तक तो आती है धूप, उसके बाद चार सवा चार बजे जो है फिर कम होने लग जाती है। तो उस जब धूप हटेगी उससे पहले ही जाके कपड़े लेकर आ जाऊँगी। और आज सुबह से तो ठीक था, मेरा मूड ठीक हो रखा था, लेकिन थोड़ा सा दिन में जो मैंने आप लोगों को बताया था कि हमारे पड़ोस में किसी को कोरोना हो गया था, जो बिल्कुल हमारे घर के जो साइड वाला घर है, तो उनको कोरोना हुआ था, पूरी फैमिली को हो गया था। लेकिन अब सब लोग तो ठीक हो गए हैं, सब लोग सही है। लेकिन जो इस घर में जो सबसे बड़े जो अंकल थे, जो मतलब इस घर के जो हेड थे, तो उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, बहुत ही ज़्यादा।
तो जब से पता चला तब से बहुत मन जो है अजीब सा हो रहा है, उदास सा हो रहा है बहुत ज़्यादा। और बुरा लगता है जो हम लोगों के साथ रहते हैं, जिनको हम देखते हैं अपनी आँखों के सामने, उनके साथ जब कुछ अचानक से ऐसा हो तो बड़ा बुरा सा लगता है। और हम लोगों ने खुद देखा था कि जब वो हॉस्पिटल गए थे तो खुद चल के गए थे वो मतलब इतने सही थे कि वो खुद चल के गए थे। और अब ऐसा पता चल रहा है कि उनकी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब है। और डॉक्टरों ने अभी जो है मतलब बोल दिया है कि बहुत मुश्किल है कि कोई जो जैसे बोलते हैं कि कोई चमत्कार ही उनको बचा सकता है और वेंटिलेटर पे आ गए हैं, वो अब वेंटिलेटर पर है। तो बहुत मुश्किल है। तो उनकी फैमिली से भी अभी बात कर रही थी, मैं पूछ रही थी जो उनकी बहू है उनसे तो वो भी बोल रही थी कि बहुत मुश्किल है बचना और हार्ट ने भी उनका काम करना बंद कर दिया है, बहुत मतलब हार्ट पूरी तरह से काम नहीं कर रहा है। तो बड़ा मूड सा ऑफ़ होता है ये चीज़ें देखकर और उनको भी कोरोना हो गया था इस वजह से, वरना जो है वैसे वो बहुत फिट थे, सुबह पाँच बजे उठते थे और सारा काम करते थे मतलब इतनी एज थी उनकी, सेवेंटी के आसपास थे शायद। तो मतलब लगता नहीं था कि बिल्कुल मतलब हम जैसे लोग जो है, हम जैसे लोग आलस करेंगे सुबह उठने में, काम करने में, बहुत बिल्कुल फिट थे वो, कोई बीमारी नहीं थी उनको, ना कोई हार्ट की, ना बीपी, ना शुगर, कुछ भी नहीं। और अचानक से ऐसा तो बड़ा बुरा सा लग रहा है। होता है ये चीज़ें जिनके संपर्क में हम रहते हैं, कभी अचानक से कुछ ऐसा होता है तो बुरा लगता ही है, क्योंकि जो है ये जो एक रिश्ता होता है ना, मतलब हर रिश्ता जो होता है, ये नहीं होता कि खून का रिश्ता ही सब कुछ होता है। कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जैसे पड़ोस के हो गए, दोस्ती के हो गया, कोई दोस्त होता है, कुछ भी मतलब ऐसे होते हैं जो मतलब थोड़ा सा ज़्यादा करीब हो जाते हैं। और जैसे जब से हमारे पापा एक्सपायर हुए थे तो उसके बाद से वो अंकल हम लोगों का बहुत ध्यान रखते थे, मम्मी का भी, मम्मी को जो है वो अपनी छोटी बहन की तरह मानते थे और मतलब बहुत ध्यान रखते थे, कोई भी परेशानी हो कुछ भी वो बोलते थे कि मुझे बताना। तो अब वो उनका ऐसा हो रहा है तो बड़ा बुरा सा लग रहा है। तो बस अभी थोड़ी देर करूँगी रेस्ट और उसके बाद पीऊँगी चाय और गले में भी थोड़ा सा दर्द हो रहा है और कपड़े लेकर आने हैं ऊपर से। तो चलिए करती हूँ फिर थोड़ी देर में आप लोगों से बात।
और यहाँ पर मैं आ गई हूँ छत से छत से कपड़े लेकर आ गई थी मैं, क्योंकि जहाँ पे भी मेरे कपड़े थे ये यश के, मेरे और इसके पापा के थे तो वहाँ से धूप चली गई थी तो मैंने सारे कपड़े उठा लिए। तो इस पे से जो थोड़े से मेरे को लग रहे थे कि नमी वाले या थोड़े हल्के से गीलेपन लग रहा था तो उसको अभी बाहर इधर की तरफ़, आँगन की तरफ़ धूप आ रही थी तो मैंने वहाँ पे डाल दिए थे। और ये सारे कपड़े सूख गए थे तो इनको अलग मैं तय करके रख रही थी तो जो यश के कपड़े थे वो अलग तय कर रही थी, अपने अलग और इनके अलग। तो यश के पापा की और यश की तो एक ही अलमारी है जिसमें ऊपर वाला जो है हिस्सा वो यश का है और नीचे वाला हिस्सा इनका है और मेरी अलग सेपरेट अलमारी है। क्योंकि होता है लेडीज़ के ज़्यादा कपड़े होते हैं, जेंट्स के इतने नहीं होते हैं, लेकिन सर्दियों में कपड़े सबके बढ़ जाते हैं तो सर्दियों में रखने की बहुत दिक्कत हो जाती है क्योंकि जैकेट होती है, स्वेटर होते हैं, बहुत ज़्यादा होते हैं।
तो यहाँ पे मैंने सारे कपड़े कर दिए हैं तय, अब इसको रख दूँगी अलमारी में। और अब उसके बाद मैं यहाँ पे आ गई हूँ और मैं कर रही हूँ अपने बालों में तेल लगा रही हूँ, ऑयलिंग कर रही हूँ। और हफ़्ते में एक बार ज़रूर अपने बालों में तेल लगाना चाहिए। वैसे तो मेरे बाल ऑयली है, मैं ऑयल बहुत कम लगाती हूँ, लेकिन फिर भी कोशिश करती हूँ कि हफ़्ते में एक बार ज़रूर लगाऊँ, क्योंकि जब से यश हुआ है उसके बाद से हेयर फॉल बहुत हुआ है मेरे को, बहुत हेयर फॉल होता है, तो इसलिए मैं लगा लेती हूँ। और ये तेल वो वाला है, केश किंग तेल आता है जो, वो है, और इसमें ऐसे आगे की तरफ कॉम टाइप का भी लगा हुआ है, तो इससे अच्छी तरह लग जाता है ये। तो यहाँ पे मैं यही लगा रही हूँ और थोड़ा सा ही बचा ही है, काफ़ी सारा मैंने लगा लिया है। तो होता है जब बच्चा बोलता है कि डिलीवरी होती है उसके बाद बहुत बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होता है। तो तेल मैंने लगा लिया, अब इसमें जो है हल्के हाथ से जो है मैं मालिश कर लूँगी, जिससे कि अच्छी तरह से जड़ों तक पहुँच जाए तेल। तो यहाँ पे मेरा तेल लग गया है और कोशिश करती हूँ हर हफ्ते करती ही करती हूँ मैं। और आजकल सर्दियाँ हैं तो बहुत ड्राइनेस हो जाती है, तो इसलिए ज़रूरी होता है सर्दियों में बालों में तेल लगाना। तो यहाँ पे मैंने लगा लिया है तेल।